नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 28 October 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी चंद्रदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज सोमवार है, कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की आज एकादशी तिथि है जो प्रातः सात बजकर के पचास मिनट तक है और इसके पश्चात द्वादशी है। पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र दोपहर तीन बजकर के चौबीस मिनट तक और इसके पश्चात उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है। ब्रह्मयोग बालवकरण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज सिंह राशि में रात्रि दस बजकर के ग्यारह मिनट तक और इसके पश्चात कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के उन्नीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के चार मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, रंभा एकादशी व्रत का मान सबके लिए आज ही है और आज ही प्रदोष काल में द्वादशी तिथि मिलने के कारण गोवत्स द्वादशी मनाई जाएगी। आज के दिन गाय के दूध से निर्मित किसी भी खाद्य सामग्री का सेवन प्रयत्नतः नहीं करना चाहिए। जब भी आप किसी ज्योतिषी के पास जाइए, मुझे भी साथ-साथ उसमें जोड़ लीजिए, तो कहा जाता है ये पाठ करिए, जप करिए, हवन करिए, परंतु आपको कभी ये किसी ने नहीं बताया होगा कि आपको मुख्य रूप से क्या करना चाहिए जिसको करने से आपको लाभ मिलेगा। साथ ही साथ जन्म कुंडली के ग्रह भी मजबूत होंगे और बेहद सकारात्मक परिणाम देने लगेंगे।
तो आज दिव्य महाप्रयोग में आप ये जान लेंगे कि क्या करना चाहिए आपको। आपकी जन्म कुंडली के अनुसार आपको जप करना चाहिए, जप करना आपके लिए श्रेष्ठ है, अथवा हवन करना आपके लिए बहुत श्रेष्ठ है, अथवा पाठ करना अत्यंत श्रेष्ठ है। दिव्य महाप्रयोग केवल दिव्य नहीं, बेहद ज्ञानवर्धक है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु वक्रावस्था में वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं मंगल कर्क में है, चंद्रमा सिंह में है, केतु कन्या में, सूर्य और बुध युति बनाकर तुला राशि में संचरण कर रहे हैं, शुक्र वृश्चिक में, शनिदेव वक्र अवस्था में कुंभ में, राहु मीन में। यह है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में चंद्रमा का जो आज संचरण है वो दो नक्षत्रों में है। आज दिन भर ये चंद्रमा शुक्र के नक्षत्र में होंगे, सायंकाल सूर्य के नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। तो देखा जाए तो आज का ये दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। सोमवार का दिन है, नौकरी करने वालों के लिए देखा जाए तो आज सप्ताह का पहला दिन होता है आपके कार्यस्थल पर। कैसा व्यतीत होने वाला है आज का ये दिन आपके लिए? कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है, और कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है? कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है, और कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज पूरा दिन श्रेष्ठ है, दिन का पूर्वार्ध हो उत्तरार्ध हो, सब बढ़िया रहने वाला है। और मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप? कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं? इन सभी विषयों पर चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि या चंद्र राशि है, उसी के आधार पर आप इस राशिफल को देखिए। यदि आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते हैं तब फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 2 नवंबर दिन शनिवार, इष्टिका दहन, बाकी उस दिन कोई और मुहूर्त नहीं है। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के चलूं उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है, ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो इस लिंक को क्लिक करना मत भूलिए। ये एक प्लेलिस्ट ओनली एस्ट्रोलॉजी। प्रिय दर्शकों, मेरे चैनल पर और भी बहुत सारे प्लेलिस्ट हैं और सब एक से बढ़कर के एक नायाब हैं। अगर आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं, ज्योतिष सीख रहे हैं, तो ये सभी प्लेलिस्ट आपके लिए बेहद सहयोगी हैं। विशेष करके ये प्लेलिस्ट जिसका मैंने अभी लिंक दिया ओनली एस्ट्रोलॉजी, ये तो आपको एक तरह से खजाना है, इसे आप पूरी तरह से देख लीजिए और विश्वास मानिए ज्योतिष का जो भी ना आता हो तो आने लगेगा, ये मेरा दावा है। चलिए चलते हैं आज के उस अद्भुत दिव्य प्रयोग की ओर।
प्रिय दर्शकों, सबसे पहले प्रारंभ में वो जानकारी आपको मिलनी चाहिए। देखिए, भगवान की आराधना हम जिस विधि से करें, चाहे वो जप करें, चाहे वो पाठ करें, चाहे वो हवन, सब श्रेष्ठ है, तरीका कोई भी हो। लेकिन अब जरा सोचिए, इंसान का स्वभाव कैसा है? इंसानी स्वभाव ऐसा है कि हम दो करें और चार मिले, हमारी ये चाहत है। तो जाहिर सी बात है कि हम हर जगह यही उम्मीद रखते हैं। अगर ज्योतिष भी हम देख रहे हैं, मुहूर्तों का विचार कर रहे हैं, तो ये किस लिए कर रहे हैं? भाई, हम जो करेंगे वही हमें मिलेगा, तो फिर हमें इसकी भी जरूरत नहीं है। लेकिन हम क्यों कर रहे हैं कि दो करें तो चार मिले, इसी उद्देश्य से। तो जरा ये समझ लीजिए कि पूजा पाठ, विशेष करके उसमें हवन या पाठ या मंत्र जप, अगर ये करने से आपकी कुंडली के ग्रह बली हो जाएं तो इससे बेहतर क्या हो सकता है। आइए जान लेते हैं कि किस स्थिति में जातक के लिए पाठ सबसे अधिक श्रेष्ठ होता है। अब ध्यान से सुनिए। अब एक पहले सूत्र सुन लीजिए, इसके बाद मैं फिर से एक बार इसको समझा दूंगा आपको। ये प्रयोग सूत्र जो मैं आपको समझा रहा हूं, आपकी जन्म कुंडली के आधार पर समझा रहा हूं। इसको बताने का उद्देश्य ये है कि मान लीजिए मैंने आपको कहा राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करिए। राम रक्षा स्तोत्र का पाठ हमने किया, हमारे जीवन में कोई विशेष मार केस की स्थिति हो, हमारी सुरक्षा खो गई। लेकिन साथ ही साथ अगर इसके करने से आपकी कुंडली के ग्रह भी ठीक हो जाएं, कितना श्रेष्ठ होगा। अब जरा समझिए, मान लीजिए कि पाठ किसको करना चाहिए, किसको विशेष रूप से पाठ ही करना चाहिए। यानी जब भी आप कोई विशेष पूजा पाठ करें तो आपका पूजा पाठ पाठात्मक होना चाहिए। जब जन्म कुंडली में बुध या देवगुरु बृहस्पति कमजोर हो अथवा पीड़ित हो, ऐसे लोगों को विशेष करके पाठ करना लाभप्रद होता है। आप जानते हैं बुध कौन है, देवगुरु कौन है, ये ज्ञान, शिक्षा, इन संवाद के कारक ग्रह हैं और इनकी शांति जो है विशेष रूप से पाठ करने से होती है। धर्म अगर देखा जाए तो ज्योतिष शास्त्र कहता है कि ऐसे लोगों को धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करना इत्यादि पूजा पाठ में विशेष रूप से पाठात्मक, वाचात्मक, वाणी से जो तेजी से बोला जाए, आवाज जिसका निकले, ऐसे तरह इस तरह से यदि आप करें अपना पूजा पाठ जो भी आपको करना है। अब सवाल उठता है कि आप कहते हैं कि नहीं, मेरा रोज दो माला जपना भी है तो क्या मैं छोड़ दूं? अरे नहीं, छोड़ना नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, लेकिन आपको विशेष रूप से इस बात का ध्यान रखना है कि आपके पूजा पाठ में जरूर से पाठ वाली कोई ना कोई चीज सम्मिलित होनी चाहिए। पाठ करने से आपको विशेष लाभ मिलेगा। अगर आपकी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति या बुध किसी भी तरह से पीड़ित हो, चाहे वो नीच के हों, पापग्रह से दृष्ट हों, पापग्रह से युत हों, अस्त हों, मृत हों, आप जो भी करिए अपने दैनिक पूजा पाठ में बस इतना ही कर लीजिए कि पाठ विशेष रूप से सम्मिलित करिए। अब जरा ध्यान से सुनिए, जन्म कुंडली में सूर्य, मंगल और शनि अगर ये किसी तरह से पीड़ित हो, जैसे मान लीजिए किसी कुंडली में सूर्य शनि का संबंध है, मंगल का संबंध बन रहा है, या राहु से दृष्ट हो रहे हैं, या शनि किसी तरह से नीच के हो रहे हैं इत्यादि, आपको विशेष रूप से हवन करना चाहिए। अगर आप हवन करते हैं तो सूर्य, शनि, मंगल हवन करने से ठीक हो जाएंगे, आपके अंदर आत्मविश्वास में आपके वृद्धि होगी। हवन के माध्यम से इन ग्रहों के तत्व जागृत हो जाएंगे। विशेष करके यदि आपकी कुंडली में ये ग्रह अष्टम में भी हो, षष्ठ में भी हो, पापग्रह से युक्त हो, दृष्ट हो, तो आपको हवन का सहारा लेना चाहिए। अब सवाल उठता है, आप कहते हैं नहीं जी मैं तो रोज पाठ करता हूं, मेरे दो तीन पाठ हैं, मैं दुर्गा सप्तशती के भी कुछ पाठ करता हूं, तो कोई और मेरे पाठ हैं, हनुमान चालीसा का दो पाठ करता हूं, नवग्रह स्तोत्र का पाठ करता हूं। अब सवाल उठता है कि एक आम गृहस्थाश्रमी के लिए घर में, वो भी जहां फ्लैट में लोग रह रहे हों, इतना आसान नहीं होता वो हवन करे। मैं जानता हूं इस बात को, लेकिन अगर आपको ये पता हो जाए कि आपके हवन करने भर मात्र से ये ग्रह आपके ठीक हो जा रहे हैं, तो सवाल उठता है कि क्यों ना आप प्रयत्नतः कम से कम सप्ताह में एक बार हवन करिए। अगर आप हवन करते हैं तो ये ग्रह अधिक प्रभावशाली आपके लिए हो जाएंगे। और यदि आपकी कुंडली में शनि, गौर करिएगा, शनि का जिक्र मैंने हवन में भी किया, अब शनि राहु केतु यदि किसी तरह से भी परेशान आपको कर रहे हो, पीड़ित हो, तो इनको ठीक करने के लिए आपको जप का सहारा लेना चाहिए, और वो भी मानसिक जप, मन में एकदम से मंत्र को सोचने वाला जप। अगर मानसिक जप किया जाए, राहु केतु शनि अष्टम में होकर के कष्ट दे रहे हों या युति बना रहे हों, श्रापित योग का निर्माण कर रहे हों, तो ऐसी स्थिति में जातक यदि मंत्र जप करे, अब अगर आप कहते हैं कि नहीं मैं तो पाठ नित्य करता हूं, तो आपको यह ध्यान रखना होगा कि कोई ना कोई एक मंत्र जप भी आपको नित्य प्रारंभ कर देना चाहिए। नित्य जप करने से आपको विशेष लाभ मिलेगा। अब यहां तक आपने समझ लिया किसको जप, किसके लिए जप और किसके लिए पाठ करना है। अब बहुत से ऐसे दर्शक होंगे जो ये कहेंगे कि मेरी कुंडली में गुरु खराब हैं और साथ ही साथ शनि भी खराब है और साथ ही साथ मेरी कुंडली में राहु भी खराब है, तब तो मुझे तीनों करना चाहिए। देखिए, इसमें हवन को हटा दिया जाए, हवन को हटा दिया जाए तो फिर दो चीजें तो आमतौर पर लोग करते ही हैं, जप और पाठ रोज लोग लगभग लोग कर लेते हैं, हवन नित्य नहीं करते। तो हां, आप हवन को भी अपने पूजा में सम्मिलित करिए, रोज नहीं तो सप्ताह में कम से कम एक दिन। एक बात, अब जिनकी कुंडली में ऐसा नहीं है कि तीनों में से एक एक ग्रह खराब है, दो खराब हैं, अब हवन वाला एक हो रहा है तो आपको एक हवन जोड़ लेना होगा। अब कोई ऐसा है कि मेरा तो ऐसा है कि मेरी कुंडली में आप हवन वाले जो ग्रह बता रहे हैं वही खराब है, लेकिन हवन करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। मैं समझता हूं आपकी परिस्थिति, मैं रोज तो नहीं कहता, लेकिन कम से कम सप्ताह में एक दिन ऐसा निकालिए जब छोटा सा एक हवन का व्यवस्था करके उसमें आपको कोई भी, आप मुझसे पूछेंगे किसका हवन, यही तो मैं समझाना चाहता हूं कि आपके किसी भी पूजा पाठ से आपके ग्रह ठीक हो जाएंगे। विषय ही यही है। इस विषय को लाने का ही ये उद्देश्य है कि ये जरूरी नहीं है कि आपको राहु का करना है कि शनि का करना है कि मंगल का। आप जो पूजा पाठ करें, अपने इष्ट देवता का हवन करिए, आप लक्ष्मी जी का हवन करिए, आप दुर्गा जी का हवन करिए, आप भैरव जी का हवन करिए, आपके ग्रह भी साथ साथ ठीक होंगे। इस प्रक्रिया से शनि को दोनों ही में रखा गया है, हवन में भी रखा गया है और जप में भी रखा गया है। अब अगर आप कहते हैं कि मेरी कुंडली में शनिदेव खराब है, मुझे क्या करना चाहिए, निर्भर करता है। अगर हवन आसान है तो हवन, हवन आसान नहीं तो जप, जप से भी शनि ठीक हो जाएंगे। लेकिन ये दोनों में ही स्थित है, हवन से भी इनको ठीक किया जा सकता है और जप से भी। अब आप अपनी परिस्थिति को देख लीजिए और जो आपको सहज और सरल लगे, और विशेष करके आपकी कुंडली की स्थिति को देखिए। अब एक और वही पॉइंट है, मान लिया जाए जैसे मैंने पहला पॉइंट क्लियर किया कि, कि कोई ये कहता है मेरी कुंडली में तीनों खराब है। अब तीनों बहुत खराब तो नहीं होंगे, इसमें ऐसा भी कोई होगा जो बहुत ज्यादा खराब है, ऊपर से वो अकारक ग्रह भी है आपकी कुंडली का, अथवा यह भी हो सकता है कि वही आपकी कुंडली का सबसे कारक ग्रह है और वही कमजोर पड़ गया है, खराब हो गया है। तो उससे संबंधित जो प्रक्रिया मैंने बताई है, अगर आप विशेष रूप से करना शुरू कर दें, मान लिया जाए आपकी कुंडली में गुरु कारक हैं, भाग्येश हैं आपके, और ऊपर से गुरु आपके नीच हो गए हैं या खराब हो गए हैं किसी भी तरह से, जन्मांक नवमांश कहीं भी, अब आपने कल से ही कोई भी एक पाठ, मैंने ये नहीं ना कहा कि कौन सा पाठ, कोई भी पाठ, आप हनुमान चालीसा को पाठ मान लीजिए, हनुमान चालीसा ही अगर आप तीन बार, लेकिन बोल बोल के आवाज इतनी हो कि घर से बाहर माइक न लगे, लेकिन घर के अंदर वाले कमरे में जहां आप कर रहे हो वहां तो आपकी आवाज गूंजनी चाहिए, उतनी आवाज हो, पाठ से आपके गुरु और बुध ठीक हो जाएंगे, और जिनके ठीक हैं और बली हो जाएंगे। तो आप ये जरूर जान लीजिए और अपने इन ग्रहों के हिसाब से ही शुरू करिए करना पाठ, जप या हवन, और कमाल देखिए। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर क्या रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज पंचम में है। ये चंद्रमा क्रमशः देखा जाए तो शुक्र और फिर सायंकाल सूर्य के नक्षत्र में होंगे। आज अगर घर के आसपास या तो दो चीजें हों, या तो आपके गुरुजी आपके करीब रहते हो जिनसे आपने दीक्षा ली हो, तो ऐसे गुरु की जाकर के दर्शन कराइए, प्रणाम कराइए।
एक उपाय है कि अपने इष्ट देवता के मंदिर में जाकर के दर्शन कर लीजिए, अथवा किसी सिद्ध संत की समाधि हो तो वहां जाकर के दर्शन कराइए, कुछ द्रव्य दक्षिणा दान कराइए, तो आज का दिन बढ़िया हो जाएगा आपके लिए। सप्ताह का पहला दिन आपके लिए फायदेमंद हो जाएगा, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि हो जाएगी। बाकी अगर हाल के दिनों में आपको धन हानि कोई बड़ी हुई है तो उस तरह के धन हानि से मुक्ति मिलेगी और उसकी भरपाई करने वाला है दिन आज का। बाकी साथ जहां भी रहेंगे लोग आज आपका सहयोग करेंगे। व्यापारियों की बात करूं तो बढ़िया है दिन, पर कोई बड़ा निवेश कर रहे हैं तो पूरी सावधानी के साथ, क्योंकि मैंने क्या कहा कि जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई होने वाली है, तो लापरवाही नहीं होनी चाहिए, इससे नुकसान हो जाएगा। बाकी किस्मत का साथ मिलने वाला है। लव लाइफ आज आपका बढ़िया रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन भी पूरी तरह से सुखमय देख रहा हूं। और विद्यार्थियों की बात कर लें तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। और वहीं आपके स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कोई विशेष परेशानी नहीं है। लकी अंक दो और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश आप करें। बात वृषभ की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज चतुर्थ का संबंध बन रहा है। अब देखा जाए तो आज के दिन को श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए आपको भी केसर का तिलक अपने माथे पर लगाना है। ओम ग्राम ग्रीम ग्रौं सह गुरवे नमः इस मंत्र का 108 बार जप कर लेना है। बाकी गोचर कुंडली की स्थिति को देखते हुए मैं यही कहूंगा, चाहे मित्र हो या शत्रु, अपना हो या पराया, सबसे प्यार से आज मिलिएगा। काम बढ़िया चलेगा, दिन भी बढ़िया बीतेगा, फायदा भी होगा। कारोबारियों के लिए दिन बहुत अच्छा है। कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं तो करिए और कार्यस्थल पर आपकी कोशिश भी पूरी तरह से सफल रहने वाली है। व्यापारियों को व्यापार में लाभ होगा। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो अवश्य करिए। वाहन चलाते समय सावधानी बरतिए। अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। इस मामले में दिन बढ़िया है और विद्यार्थियों के लिए भी दिन अच्छा है। मेहनत के अनुकूल सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य के मामले में आपको डॉक्टर से अपने जरूर मिल लेना चाहिए। विशेष करके जिन लोगों को कफ जन्य रोग की शिकायत है उनको, जिनको किसी भी तरह से हार्ट की प्रॉब्लम है, सीने में दर्द इत्यादि की शिकायत रहती है, वो अपने स्वास्थ्य का जरूर ख्याल रखें। लकी अंक आपके लिए आज आठ है और लकी कलर आपके लिए आज बादामी है। निवेश आप करें। बात मिथुन की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से तीसरे का संबंध बन रहा है। आज स्नान के जल में इलायची के सात दाने और थोड़ा सा गुलाब जल मिला लीजिएगा। इसी जल से स्नान करिएगा और सबसे प्यार से मिलिए। अपने क्रोध पर नियंत्रण रखिए। क्यों? क्योंकि आप अपने क्रोध को, अपनी ऊर्जा को सही ढंग से उसका इस्तेमाल करिए। किसी पर क्रोध करके अपनी ऊर्जा को व्यर्थ मत गंवाइए। जहां भी रहेंगे वहां सहयोग मिलेगा, बिगड़े काम भी बनेंगे, बस मेहनत से जी नहीं चुराना है। कार्यक्षेत्र में सफलता वाला है दिन। विवाद की भी स्थिति उत्पन्न होगी, इससे बच करके रहना है। बाकी कोई बड़ा परिवर्तन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। व्यापारियों के लिए दिन बहुत अच्छा है, सफलतादायी है, खुशी देने वाला है और व्यर्थ के व्यय से आज आपको बचना होगा। लव लाइफ के मामले में आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। प्रेमी से मान सम्मान सब कुछ मिलेगा। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों को आसानी से सफलता मिलने वाली है और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज चार है और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन।
निवेश अवश्य करिए। कर्क के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके दूसरे में संचरण कर रहे हैं। दिन बढ़िया है। इस दिन को और श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए आज प्रातःकाल तुलसी जी की जड़ में जल अर्पित करिए, घी का दिया जलाइए और यूं समझ लीजिए कि ये सब कुछ करते हुए अपनी कामना सोचते रहिए, दिन बहुत अच्छा बीतने वाला है। गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो दूसरे का चंद्रमा जो कि क्रमशः शुक्र और फिर सूर्य के नक्षत्र में संचरण करेंगे, आज मन को स्थिर करेंगे, धन लाभ कराएंगे। कार्यस्थल पर भी दिन बढ़िया बीतेगा। वहीं विपरीत से विशेष सहयोग प्राप्त होगा। व्यापारी हैं, स्वतंत्र व्यापार करते हैं तो भी दिन अच्छा जाने वाला है। साझेदारी में व्यापार करते हैं तो भी फायदा होगा। कुल मिलाकर के दिन आज का बहुत अच्छा रहने वाला है। कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं तो करिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन बेहद खास परिणाम लेकर के आ रहा है और स्वास्थ्य के मामले में कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं है। जिन लोगों को अनिद्रा की शिकायत रहती है वो, जिनको गले में दर्द की शिकायत है वो, और जिनको ब्लड प्रेशर की शिकायत है वो अपना विशेष ख्याल रखें। लकी अंक दो है आपके लिए, लकी कलर पीला है। और बात सिंह की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि पर संचरण क्रमशः शुक्र और फिर सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज प्रातःकाल स्नान के जल में इलायची के सात दाने और थोड़ा गुलाब जल मिलाइएगा और इसी जल से स्नान करिएगा, दिन अच्छा बीतेगा आपका। गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो दिन आपके पक्ष में है। आमदनी में वृद्धि, हालांकि खर्च में भी वृद्धि होगी, पर बात यह है कि जो खर्च है आप अपने परिवार के ऊपर करेंगे, अपनी खुशियों पर करेंगे, अपने सुखों पर करेंगे, सो कोई दिक्कत नहीं है। पर्सनल हो या प्रोफेशनल, हर क्षेत्र में दिन बढ़िया होगा, संतुलन बना रहेगा। जहां भी रहेंगे आप काम करेंगे, आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी, खुशियों भरा रहने वाला है दिन। कोई बड़ी जिम्मेदारी, कोई बड़ी उपलब्धि आपके नाम होने वाली है। विपरीत से आज विशेष सहयोग मिलेगा, परिवार का भी समर्थन प्राप्त होगा। कारोबारियों के लिए दिन बेहद खास है। पार्टनरशिप में यदि आपका व्यापार है तो दिन बेहद बढ़िया, बेहद खास। बिना सोचे समझे बोलना, हर बात में टीका टिप्पणी करना ठीक नहीं है। प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया, प्यार का इजहार अवश्य करिए। विद्यार्थियों के लिए विशेष सफलतादायी और विशेष करके यदि आप लॉ फील्ड के विद्यार्थी हैं। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कोई खास ऐसी परेशानी की बात नहीं है। लकी अंक सात, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश करें। बात कन्या की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज बारहवें में है। केसर का तिलक अपने माथे पर लगाइए और ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरवे नमः इस मंत्र का 108 बार जप करिए, फायदा मिलेगा। बाकी गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो सब कुछ आपके पक्ष में ही है। धैर्य चाहिए, संयम चाहिए, सफलता मिलेगी। जो भी काम करिए पारदर्शिता के साथ करिए। ऐसा कोई कार्य ही मत करिए जहां आपके द्वारा किए काम पर किसी को भी उंगली उठाने का मौका मिले। कोई बड़ा फैसला कर रहे हैं तो सबको अपने विश्वास में लेकर के करिए। कार्यक्षेत्र में जो भी काम आप करेंगे समझ लीजिए कि सफलता मिलेगी। काम काज थोड़ा ज्यादा रहने वाला है। सप्ताह का पहला दिन है, काम से जी मत चुराइएगा। व्यापारी व्यापारी हैं और विशेष करके अपने पैतृक व्यापार को करते हैं तो आज का दिन बढ़िया है। कोई उलझन या परेशानी थी वो सुलझेगी, पिता का सहयोग मिलेगा। और कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो बहुत सावधानी के साथ। कोई बड़ी खरीदारी का फैसला अभी स्थगित रखिए।
कहीं बड़ा इन्वेस्टमेंट करना है, कोई बड़ी मशीनरी इत्यादि खरीदनी है तो आज उसके लिए दिन ठीक नहीं है। प्रेम संबंध में मजबूती दिख रही है और विद्यार्थियों को मेहनत के अनुकूल सफलता। स्वास्थ्य के मामले में कोई परेशानी तो नहीं है, थोड़ी आलस्य की स्थिति जरूर रहेगी। लकी अंक आपके लिए आज नौ है और लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू। निवेश आप जानकार की राय से करें। बात तुला की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज लाभ का संबंध बनाए हुए हैं और ये चंद्रमा देखा जाए तो आज पूरे दिन शुक्र और फिर सूर्य के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। स्नान के जल में इलायची के सात दाने और थोड़ा गुलाब जल मिलाकर के स्नान करिएगा, दिन बढ़िया बीतेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत ही अच्छा। लेन देन से संबंधित कार्यों को करने के लिए भी दिन अनुकूल है। रिश्तों में यदि कोई अनबन चल रही है, चाहे वो जीवन साथी के साथ हो, प्रेमी के साथ, वो अनबन दूर होगी। कार्यस्थल पर भी दिन बढ़िया जाने वाला है, कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी आपको मिलेगी। कुल मिलाकर के दिन अच्छा है, अवसर मिल रहा है, इस अवसर का आपको लाभ उठाना चाहिए। व्यवसायियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया, सफलतादायी और तो और व्यापार में लाभ होगा। कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट करना है तो कर लीजिए, परंतु जोश में आकर के कोई काम मत करिए। दाम्पत्य जीवन में कोई गलतफहमी के कारण परेशानी उत्पन्न हो गई थी, वो दूर होगी और प्रेम संबंध के मामले में भी दिन सुखमय दिखाई पड़ रहा है। बात यदि विद्यार्थियों की करें तो बेहद सकारात्मक रहने वाला है दिन। आप किसी भी फील्ड के विद्यार्थी हों, छोटी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए और अच्छा है। स्वास्थ्य में कोई परेशानी थी तो वो यथावत दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए आज छह है, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है और निवेश आप अवश्य करिए। वृश्चिक के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज दसम में संचरण कर रहे हैं। आज तुलसी के पत्र पर तुलसी जी का एक पत्ता गिरा हो तो ले लीजिए, तोड़ के भी ले सकते हैं। अनामिका उंगली, मध्यमा उंगली से अपनी कल कामना सोचते हुए चंदन का एक टीका लगा करके उस तुलसी जी के पत्ते को अपने पास रखे रहिए पूरे दिन, और शाम को वो पत्ता फिर तुलसी जी के जड़ में ही डाल दीजिएगा। सामाजिक तौर पर, बाकी और देखा जाए तो पारिवारिक तौर पर, कार्यस्थल पर हैं तो सामूहिक तौर पर हर तरह से दिन बढ़िया है, सहयोग मिलेगा आपको। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। कोई बड़ा जबरदस्त प्रस्ताव आपको मिलने वाला है और बाकी आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी। व्यापारियों की बात करूं तो बहुत बढ़िया है दिन। कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। कोई समस्या चली आ रही थी, कोई उलझन परेशानी, वो दूर होगी, पर झूठ बोलने से आज आपको बचना होगा। लव लाइफ ठीक है, दाम्पत्य जीवन तो बहुत ही ठीक है। विद्यार्थियों के लिए भी दिन अच्छा है। पिता के स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी है तो उनका ध्यान रखिएगा। कफजन्य रोग इत्यादि, हार्ट की प्रॉब्लम है तो उनका ध्यान रखिए। लकी अंक आपके लिए आज दो है और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल। निवेश आप करें। बात धनु की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज नवम में संचरण कर रहे हैं। आज प्रातःकाल स्नान के जल में इलायची के सात दाने और थोड़ा गुलाब जल डालकर के स्नान करिएगा, दिन अच्छा हो जाएगा, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि हो जाएगी। तो वहीं पारिवारिक जीवन में यदि कोई समस्या चली आ रही थी उसका समाधान मिल जाएगा। पूर्व के किए कार्य का आपको लाभ मिल जाएगा। बाकी कार्यस्थल पर भी दिन अच्छा बीतेगा और उच्चाधिकारियों से किसी बात को लेकर के अनबन हो गई थी या उच्चाधिकारियों की ओर से आपको सहयोग नहीं मिल रहा था तो वो मिलने लगेगा, भाग्य का साथ मिलेगा। बाकी देखा जाए तो कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई परेशानी थी वो दूर होगी।
किसी को धन उधार मत दीजिएगा, उधार ले सकते हैं, देना नहीं है। प्रेमियों के लिए दिन अनुकूल है, प्यार का इजहार करना चाहें तो कर सकते हैं। विद्यार्थियों के भी दिन को मैं अच्छा कहूंगा। और स्वास्थ्य के मामले में कोई खासा परेशानी तो नहीं है। पिता को अगर मधुमेह है तो उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। लकी अंक एक है, लकी कलर आपके लिए आज काला और निवेश आप करें। मकर के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके अष्टम में है। आज अपने इष्ट देवता के मंदिर में, अगर आपके गुरुजी आपके आसपास रहते हैं तो उनके पास चले जाइए अथवा किसी सिद्ध संत के समाधि पर जाकर के दर्शन कराइए, कुछ द्रव्य दक्षिणा दान कराइए, फायदा मिलेगा। पूर्व के रुके सभी जरूरी काम एक एक करके पूर्ण हो जाएंगे। जहां धन लाभ के योग बन रहे हैं वहीं करियर में प्रगति का मौका मिलेगा। कार्यस्थल पर भी दिन बढ़िया जाएगा, लोग आपके लिए मददगार साबित होंगे और जरूरत पड़ने पर हर संभव मदद आपको मिलती चली जाएगी। अचल संपत्ति से संबंधित कार्यों को करने के लिए दिन बढ़िया है, दिन अनुकूल है। व्यापारियों के लिए दिन अच्छा है। व्यापार के सिलसिले में यदि यात्रा कर रहे हैं तो लाभप्रद, पर विवाद से दूर रहना होगा। कर्ज लेन देन के दृष्टिकोण से दिन ठीक नहीं है। स्वास्थ्य का अपना विशेष ख्याल रखिए। जीवन साथी का सहयोग तो मिलेगा, परंतु आपके जीवन साथी को आज विशेष रूप से तनाव महसूस होने वाला है, उनको उनके कॉन्फिडेंस में कमी महसूस होगी। स्वास्थ्य में भी थोड़ी परेशानी हो सकती है। बाकी आपके स्वास्थ्य में वैसे कोई विशेष खास दिक्कत तो नहीं मुझे दिखती। लकी अंक तीन, लकी कलर सिंदूरी है। निवेश आप जानकार की राय से करिए। कुंभ के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके सप्तम में है। अब देखा जाए तो ये चंद्रमा क्रमशः शुक्र और फिर सूर्य के नक्षत्र में होंगे। आज केसर का तिलक अपने माथे पर लगाइए। ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरवे नमः, इस मंत्र का 108 बार जप करिए, फायदा मिलेगा। अपने ऊपर भरोसा करिएगा। आज खुद के बल पर ही सारी परेशानियां कठिनाइयां आपकी दूर होंगी। वक्त का के साथ चलते चले जाइए, या लाभ मिलेगा आपको। और विदेश यात्रा से भी फायदा है और विदेश से जुड़कर के भी लाभ कमाने का अवसर आपको मिलने वाला है। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों की बात करें तो आज का दिन बहुत अच्छा है और साथ ही साथ कोई अच्छी खबर आपको मिलेगी। व्यापारियों की बात करूं तो विशेष धन प्रदायक है दिन। और सबसे बड़ी बात है आज किसी न किसी तरह से आपको मदद मिलती रहेगी। काम का बोझ जरूर थोड़ा हो सकता है लेकिन मदद मिलेगी। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय। विद्यार्थियों को मानसिक तनाव से राहत और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है। यानी कुल मिलाकर के देखें तो कुंभ के जातकों का दिन बेहद खास है। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। निवेश आप करें। और मीन के जातकों की बात करें तो आज का दिन बढ़िया है। इस दिन को और अच्छा बनाए रखने के लिए प्रातःकाल तुलसी जी की एक, का एक पत्ता लीजिए, उस पर अपनी मध्यमा उंगली से अपनी कामना सोचते हुए लाल चंदन का एक टीका, लाल चंदन ही तो रोली, रोली को घोल, घोल करके एक टीका उस पर लगा लीजिए और अपनी कामना मन में सोचते हुए उस पत्ते को अपने पास रख लीजिए पूरे दिन के लिए। सायंकाल उस पत्ते को तुलसी जी के जड़ में ही डाल दीजिएगा, दिन अच्छा हो जाएगा, भाग्य का साथ मिलेगा। और हाँ, सप्ताह का पहला दिन है, प्रतियोगिता, प्रतिद्वंदिता, इससे भागना नहीं, बेवजह का प्रेशर नहीं लेना, लेकिन काम से जी नहीं चुराना। ईमानदारी के साथ अपने काम को पूरा करिए, लेन देन का काम नहीं करना, स्थगित रखिए आज। दूसरों के काम में दखलंदाजी बिल्कुल नहीं करनी है। लव लाइफ ठीक है आपका, दाम्पत्य जीवन भी सुखमय दिखाई पड़ रहा है और विद्यार्थियों के लिए तो अत्यंत श्रेष्ठ है दिन। आज का दिन जो नतीजा लेकर के आ रहा है वो पूरी तरह से संतुष्ट करने वाला। और स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो मामूली कुछ परेशानी हो सकती है, जैसे कफजन्य रोग इत्यादि, और कोई बड़ा रोग नहीं है। लकी अंक सात, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। और निवेश आप करिए, जानकार की राय से करेंगे तो और अधिक लाभ के भागीदार आप बनेंगे। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।